नमस्कार किसान साथियों, ये है Kubota Mu पैंतालीस ज़ीरो एक फोर व्हील ड्राइव का Tractor है। पहले Kubota स्टिकर के रूप में लिखा हुआ आता था, एक स्टिकर की तरह। अब एकदम देखिए क्रोम फिनिश में उभरे हुए स्टील के साथ Kubota की ब्रांडिंग दी गई है, जो कि और भी ज़्यादा खूबसूरत दिखती है। अगर Tractor की लुकिंग की बात की जाए तो आप देखिए शानदार लुकिंग Tractor है, डायनामिक डिज़ाइन है, सिंगल पीस बोनट है, टिपिकल रेड कलर है, फोर व्हील ड्राइव का tractor, mainly designed in Japan, Japan में डिज़ाइन किया जाता है इस Tractor को। भारतीय मार्केट में का, पिछले काफ़ी समय से ये Tractor आ रहा है। बॉडी के अंदर ही आपको हेडलैम्प मिल जाते हैं, हेलोजन टाइप के, एलईडी नहीं है। काफ़ी बड़ी जाली आगे दी गई है, साइलेंसर बॉडी के बाहर है, एकदम शानदार तरीके से मैनेज किया गया है। किसान साथियों, अगर इसके इंजन की बात की जाए तो इसके अंदर आपको 45 एचपी, लगभग 2400 इंजन रेटेड आरपीएम, चार सिलेंडर, नॉन टर्बो 2434 सीसी का इंजन मिलता है, जिसका बोर चौरासी एम एम और स्ट्रोक 102.4 एम एम है। ये Tractor अपना maximum torque 160 newton metre 1600 engine rated RPM पर उत्पन्न करता है। इसके इंजन में बैलेंसर शाफ्ट लगी हुई है, जो कि आपकी पिस्टन से निकलने वाले वाइब्रेशन को कंट्रोल करती है। मतलब Tractor का इंजन बिल्कुल वाइब्रेशन फ्री है और नॉइज़ फ्री है। शोर भी, इंजन की आवाज़ भी बहुत ज़्यादा कम निकलती है। काफ़ी शानदार डिज़ाइन किया गया है, आप देख सकते हैं। किसान साथियों, इसका डीजल पहुंचाने वाला पंप माइकोबोस कंपनी का इनलाइन पंप नहीं है। ये एक खुद Kubota इस पंप को डिज़ाइन करती है। ये इनका खुद ही का पंप है, जो कि आपके डीजल को आपके इंजन तक पहुंचाता है और ये काफ़ी ज़्यादा सेल्फ रिपेयरेबल है। मतलब आप किसान भाई इस पंप को अपने आप ही रिपेयर कर सकता है। Double diesel filter, water separator tractor के अंदर आपको मिलते हैं। साइड में ये फाइबर की जाली दी गई है, जिससे किसान की उंगली या हाथ वगैरह गर्म इंजन पर ना लगे या रेडिएटर के अंदर ना जाए। किसान साथियों, सूखा एयर फिल्टर दिया गया है, without sensor choke, sensor choke नहीं है, चोक सेंसर इसके अंदर लगा हुआ नहीं है। डुअल एलिमेंट का है ड्राई एयर फिल्टर, बैटरी को आगे माउंट किया गया है काफ़ी शानदार तरीके से। कारों वाला cooling system, coolant with overflow reservoir आपको दे दिया गया है।
ये दूसरी साइड में भी आप फाइबर की ग्रिल देख सकते हैं, फाइबर की जाली टाइप दी गई है। ये आपका साइलेंसर है, मेन साइलेंसर यही है आपके सिंगल पीस के अंदर। ये बाहर सिर्फ एग्जॉस्ट है, एग्जॉस्ट के ऊपर जाली लगी है जिससे कि ये गर्म नहीं होता और अचानक से हाथ लगने पर किसान भाई को कोई नुकसान नहीं होगा। छोटी सी स्टार्टर मोटर है, कुछ एडिशनल डिटेल है वीडियो की, आप उस वीडियो को पॉज करके आसानी के साथ पढ़ सकते हैं। किसान साथियों, अगले टायर आठ अठारह के आपको मिल जाते हैं, जो कि एक पैंतालीस एच पी के Tractor के लिए काफ़ी अच्छे हैं। फोर व्हील ड्राइव स्लिपेज नहीं होती हैवी लोड पर। और अगर अगले एक्सल की बात करें, इसकी तकनीक की बात करें, तो इसमें कुछ ग्रीसिंग पॉइंट दिए गए हैं, ये देखिए। और ये बेवेल टाइप का फोर व्हील ड्राइव की तकनीक है। अगले एक्सल में Kubota बताती है कि ये बेवेल तकनीक है, काफ़ी अच्छी है, काफ़ी हैवी ड्यूटी है। ग्रीसिंग पॉइंट दिए हैं, पूरा का पूरा अगला हिस्सा भी इसका तेल में डूबा हुआ नहीं है। डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग मिलता है, मतलब आपके दोनों पहियों पर अलग अलग पावर स्टीयरिंग की रोड है। इसे डबल एक्चुएटिंग या डबल एक्टिंग पावर स्टीयरिंग बोला जाता है। नॉन एडजस्टेबल है, फ्रंट एक्सल एडजस्ट नहीं कर सकते। आगे से Tractor की लुक काफ़ी रोबस्ट, मजबूत दिखाई दे रही है और लग रही है। किसान साथियों, कंफर्टनेस की बात कर लेते हैं। यहाँ पर कुछ एडिशनल डिटेल है, आप वीडियो को पॉज करके पढ़ सकते हैं। फाइबर का फ्यूल टैंक है साठ लीटर का। प्लेटफॉर्म बहुत ही शानदार है, एकदम कंफर्टेबल है, आप देख सकते हैं। थोड़ा सा ऊंचा बम्प है बीच में, लेकिन वो इतना ज़्यादा नहीं है। लगभग सपाट प्लेटफॉर्म आपको इस Tractor के अंदर मिल जाता है। सस्पेंडेड पैडल है, ऊपर से नीचे की तरफ लटके हुए। मल्टी प्लेट, तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक इस Tractor के अंदर मिल जाते हैं। यहाँ पर ये फुटरेस्ट दी गई है। जिस तरह के पैडल आपको कारों में मिलते हैं, सिर्फ सिर्फ उसी तरह के पैडल आपको सस्पेंडेड मिल जाते हैं। यहाँ पर ये लीवर हैंड ब्रेक लगाने के लिए आपको दिया गया है। किसान साथियों, काफ़ी सारी कंपनियां डिफरेंशियल लॉक गायब कर चुकी हैं, लेकिन Kubota अभी तक, ये देखिए डिफरेंशियल लॉक का लीवर अभी तक इस Tractor में आ रहा है, जो कि एक काफ़ी अच्छी बात है। साइड शिफ्ट गियर लीवर्स हैं, हाइड्रोलिक लॉक इसके अंदर आपको मिल जाता है और आप इस Tractor की हाइड्रोलिक को उठने और गिरने की स्पीड को भी मैनेज कर सकते हैं, मतलब कम या ज़्यादा कर सकते हैं अपने इम्प्लीमेंट के वजन के अनुसार। हाइड्रोलिक लॉक भी है और ऊपर नीचे गिरने की स्पीड भी कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो ओवरऑल हाइड्रोलिक की भी लगभग सभी Features Tractor के अंदर आपको मिल जाते हैं। एडजस्टेबल सीट है आगे पीछे, और अपने वजन के हिसाब से इस सीट को आप एडजस्ट कर सकते हैं। शानदार चौड़े फेंडर्स और छोटे से इंडिकेटर इस Tractor के अंदर दिए गए हैं। फेंडर के चारों तरफ एक ग्रिल लगी है जिससे किसान साथी अपना कुछ सामान रख सकते हैं या कोई बैठ सकता है। किसान साथियों, पिछले टायर आपको तेरह छः अट्ठाईस के टिपिकल मिलते हैं। चौदह नौ अट्ठाईस का टायर भी आप इस Tractor के साथ ले सकते हैं। पीछे से भी आप देखिए Tractor बड़े साइज़ के इंडिकेटर हैं पीछे, छोटे, आगे थोड़े छोटे हैं और प्लाउ लैंप दिया गया है। यहाँ पर नंबर प्लेट और नंबर प्लेट की लाइट भी दी गई है। फाइबर का टूल बॉक्स है आपके टूल वगैरह रखने के लिए। और दोनों ही फेंडर्स के बीच में एक सपोर्ट लगी है, एक डंडा लगा है जिससे फेंडर्स मजबूती से पकड़े रहें। किसान साथियों, पिछले एक्सल की बात की जाए तो इसके अंदर आपको सीधा एक्सल मिलता है, बेबेल टाइप की तकनीक का प्लेनेटरी गियर ड्राइव नहीं है और कुछ ग्रीसिंग पॉइंट इसके अंदर दिए गए हैं। मतलब पूरा का पूरा पिछला हिस्सा तेल में डूबा हुआ नहीं है, आपको कुछ पॉइंट्स पर ग्रीस करना पड़ता है। एकदम सीधा एक्सल है John Deere की तरह, लेकिन John Deere planetary gear drive के साथ आता है, ये प्लेनेटरी गियर ड्राइव नहीं है। किसान साथियों, ये देखिए यहाँ पर आपको काफ़ी शानदार फंक्शनैलिटी पीछे दी गई है। तीन सेंसिंग पॉइंट हैं आपके इम्प्लीमेंट को मिट्टी के अनुसार सेंस करने के लिए। Kubota की सेंसिंग भी काफ़ी अच्छी होती है। 1640 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी है। लिंक लेवलर के साथ यहाँ पर ये लिंक लेवलर दिया गया है, आप अपने लिंकों को लेवल कर सकते हैं। अगर इसकी पीटीओ की बात की जाए तो इसके अंदर आपको उनतालीस दशमलव एक पाँच एच पी सिक्स स्प्लाइन पाँच सौ चालीस आर पी एम वाली डबल स्पीड पीटीओ मिलती है, जो कि अपने 540 आरपीएम चौबीस सौ चौरासी इंजन रेटेड आरपीएम पर और 750 पीटीओ आरपीएम चौबीस सौ इक्यासी इंजन रेटेड आरपीएम पर निकालती है। मतलब 540 और 540 इकोनॉमी कह लीजिए या 540 और 750 आरपीएम वाली पीटीओ कह लीजिए। डबल स्पीड लगभग साढ़े उनतालीस एचपी की पीटीओ इस Tractor के अंदर मिलती है, जो कि एक 45 एचपी कैटेगरी के Tractor के लिए बहुत ही अच्छी बात है। दूसरी साइड से भी आप Tractor का कंफर्टनेस देख सकते हैं। ऊपर चढ़ने के लिए आपको फुटरेस्ट दिया गया है। क्लच का पैडल भी एकदम कारों की तरह है। डबल क्लच के साथ ही Tractor आता है। आगे चल के बात करेंगे। ओवरऑल Tractor की कंफर्टनेस काफ़ी अच्छी है, डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। ये है Tractor का डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर, कुछ एनालॉग क्लस्टर्स के साथ आपको दिया गया है और बहुत ही छोटा सा कंफर्ट साइज़ का स्टीयरिंग व्हील है। आपके स्टीयर करने में बहुत ही ज़्यादा आसान होने वाला है। आप ये नीचे प्लेटफॉर्म डेक देख सकते हैं, ये भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है और स्पेस काफ़ी अच्छा है। ये देखिए किसान साथियों, आपको लेफ्ट हैंड साइड पे हॉर्न, लेफ्ट स्टीयरिंग के लेफ्ट हैंड साइड पे हॉर्न और राइट हैंड साइड पे हैंड रेस मिल जाती है। और नीचे डैशबोर्ड पे लेफ्ट हैंड साइड पे पूरी की पूरी लाइटिंग की फंक्शनैलिटी, इंडिकेटर, पार्किंग वगैरह ऑन करने के लिए आपको कॉम्बो स्विच मिलता है और राइट हैंड साइड पे चाबी लगाने के लिए एक और बात इसके अंदर है कि चाबी की सहायता से ही ऑन होता है और चाबी की सहायता से ही बंद होता है।
क्लच डायफ्राम टाइप के क्लच दिए गए हैं इसके अंदर, डबल क्लच है। ये इसका मेन क्लच है सस्पेंडेड पैडल के साथ, और ये उसका दूसरा क्लच है, मतलब पीटीओ का इंडिपेंडेंट डबल क्लच इस Tractor के अंदर आपको मिलता है, जो कि एक अच्छी बात है। काफ़ी सारे Features Kubota देती है। यहाँ पर ये नीचे लीवर दिया गया है आपको टू व्हील ड्राइव से four wheel drive, four wheel drive से टू व्हील ड्राइव में कन्वर्ट करने के लिए भी लीवर आपको आपके लेफ्ट हैंड साइड पे दे दिया गया है। किसान साथियों, ये है Tractor का गियर, लो, हाई, रिवर्स और न्यूट्रल। इसमें आपको आठ गियर आगे जाने के लिए, चार गियर पीछे जाने के लिए साइड शिफ्ट फुल सिंक्रोमेश तकनीक के साथ दिए गए हैं। मतलब आप कितने भी आरपीएम पे Tractor चल रहा हो, आप आसानी के साथ क्लच दबाकर गियर शिफ्ट कर सकते हैं, ना ही कोई आवाज़ होगी और ना ही Tractor के ट्रांसमिशन में कोई टूट फूट होने का खतरा होगा। सिंक्रोमेश गियर शिफ्टिंग की तकनीक सबसे एडवांस तकनीक है Tractor इंडस्ट्री में अभी तक। कुछ ही कंपनियां इसको देती हैं या कुछ जो कंपनियां देती हैं वो अपने टॉप मॉडल्स में सिंक्रोमेश तकनीक देती हैं, बाकी में कांस्टेंट मैश और स्लाइडिंग मैश भरे पड़े हैं। किसान साथियों, यहाँ पर कुछ एडिशनल डिटेल है, Tractor कौन से गियर में पीटीओ के और ख़ुद के मतलब स्पीड के कितने आरपीएम निकालता है। तो किसान साथियों, ओवरऑल Tractor काफ़ी अच्छा है और इसका पीटीओ का लीवर यहाँ पर पीछे दिया गया है। आप देखिए, ये पीटीओ का लीवर है येलो कलर का, जिससे आप अपनी डबल स्पीड की पीटीओ को ऑपरेट कर सकते हैं। किसान साथियों, Tractor की कीमत मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप वहां पर जाकर चेक कर सकते हैं। आप कमेंट करके बताइए आपको Tractor की डिज़ाइन, इसकी तकनीक और इसकी कंफर्टनेस कैसी लगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।